Hello everyone, welcome to Theory of Abrogation. मेरा नाम है काशिफ खान और आज हम बात करने वाले हैं जून मंथ की सारी इंपॉर्टेंट Legal Updates की। बेसिकली इस Video सीरीज़ में हम बात करते हैं Supreme Court के इंपॉर्टेंट जजमेंट्स की, जो कि आपके आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम जैसे कि एपीओ, जुडिशरी या फिर क्लैट एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो Video में अंत तक बने रहिएगा। चलिए Video को शुरू करते हैं। बात करें सबसे पहले केस की, तो केस का नाम है Delhi Development Authority versus Tejpal and others. Case का फैक्ट कुछ इस तरीके से है कि जो दिल्ली गवर्नमेंट है उन्होंने लैंड एक्विजिशन एक्ट 1894 के तहत में बहुत सारे लैंड एक्वायर करने का प्रोसेस स्टार्ट किया था बेसिकली, और ये जो प्रोसेस है बेसिकली जो दिल्ली के डेवलपमेंट है उसके लिए किया गया था। अब उसी में जो ईयर है 1957 से लेकर 2006 तक बहुत सारे जो है वो यहाँ पर नोटिफिकेशन इशू गए हैं for acquiring land and award past fixing compensation. Case में ऐसा होता है कि यहाँ पर बहुत सारे केसेस भी फाइल होते हैं, कुछ जो लोग हैं वो अथॉरिटी के जो इस ऑर्डर है या नोटिफिकेशन है उसको चैलेंज कर देते हैं, तो केस का सिलसिला भी यहाँ पे चलता रहा। और इसमें एक चीज़ यहाँ पे देखने को ये भी मिली कि बहुत सारे केसेस में ऐसा था कि गवर्नमेंट ने लैंड का पोजीशन लेना, अ, भूल गई या फिर वो नहीं ले पाई पोजीशन, और बहुत सारे केसेस में ऐसा हुआ कि उन्होंने जो अमाउंट है कंपनसेशन का वो ट्रेजरर के पास जमा कर दिया, लेकिन लैंड ऑनर जो है उन्होंने वो पैसा नहीं लिया। तो ये जो सारे केसेस हो ग-, हो रहे थे, तो इसी बीच में जो 2013 में एक लैंड एक्विजिशन एक्ट पास हुआ और इसने 1894 वाले एक्ट को जो है रिप्लेस कर दिया। अब ये जो नया एक्ट आया इसने एक नया जो है वो, अ, मतलब टाइम लिमिट डिसाइड किया कि इस इतने टाइम लिमिट में अगर केस फाइल हो गया तो ठीक है, अदरवाइज आप केस फाइल नहीं कर सकते हैं। तो इसका जो सेक्शन 24 है, अगर हम इसकी बात करें तो जो नया एक्ट था इसका सेक्शन 24 प्रोवाइड्स करता था कि land acquisition proceeding initiated under the earlier regime would be deemed to be lapse in certain cases, including when the compensation had not been paid or possession has not been taken. So यही बात है कि अगर आपने पहले एक्ट में कोई किया हो, केस किया हो, लेकिन आपने या तो कंपनसेशन, अ, पेड नहीं किया हो या लैंड का पोजीशन नहीं लिया हो, तो वहाँ पे वो जो केस है वो क्या होगा, वहाँ पे आपका प्रोसीडिंग जो है बेसिकली आपकी डिसमिस हो जाएगी, लैप्स हो जाएगी। तो इस कुछ ऐसा ही चीज़ हुआ यहाँ पर भी। और जब बाद में यहाँ पर, अ, केस करने के लिए लोग गए इस ग्राउंड पे कि नया एक्ट आ गया है तो इस ग्राउंड पे कम से कम हमें क्या है एक एक्स्ट्रा टाइम दिया जाए केस फाइल करने का, और जो हमारा, अ, जो टाइम चला गया है, मतलब जो टाइम लैप्स कर चुका है, जो हमें पीरियड में टा-, केस फाइल करना था वो हम फाइल नहीं कर पाए, तो इस ग्राउंड पे कि एक नया एक्ट आया है उस पे हमें रीजनेबल ग्राउंड कंसिडर करके हमें केस फाइल करने का जो है वो केस हमारा अलाउ किया जाए। तो यहाँ पे कोर्ट ने कहा कि सब्सिक्वेंट चेंजेस इन लॉ जो है वो एक कोई भी तरीके से ग्राउंड नहीं हो सकता डिले को कंडोनेंस, कॉन्डेन करने का। और यहाँ पर कोर्ट ने इस ग्राउंड को रिजेक्ट कर दिया। कोर्ट ने कहा कि अदर ग्राउंड्स पे हम जो है वो, अ, डिले को कंडोन कर सकते हैं, बट इस ग्राउंड पे नहीं कर सकते हैं। साथ ही साथ कोर्ट ने यहाँ पे ये भी कहा कि पब्लिक इंटरेस्ट यहाँ पे अगर इन्वॉल्व होगा तो उस केस में रेस जुडिकेटा अप्लाई नहीं होता है। तो दो बातें यहाँ पे बेसिकली इस केस में कही गई थी।
नेक्स्ट जो दूसरा केस हमारा, उसकी अगर हम बात करें तो केस का नाम है Ankur Chaudhary versus state of Madhya Pradesh. इस केस का फैक्ट कुछ इस तरीके से है कि एक पर्सन है, उसको अरेस्ट किया गया था और अरेस्ट करने के बाद उसको दो साल तक जेल में रखा गया और अरेस्ट किया गया था under section 8 read with section 22 and 29 of the NDPS act 1985। अब इसका ट्रायल जो है वो कंक्लूड नहीं हुआ, दो साल तक ये जेल में रहे। दो साल तक जेल में रहने के बाद यहाँ पर देखा गया कि जो दो कंडीशन है जिसमें बेल मिलती है बेसिकली एनडीपीएस एक्ट में, जो सेक्शन 37 में दिया गया है, वो दो कंडीशन यहाँ पे फुलफिल नहीं हो रही थी। पहली कंडीशन ये है कि रीजनेबल ग्राउंड हो for believing that the accused is not guilty of such an offence, मतलब कि पहला ये ग्राउंड होना चाहिए कि accused को लग, लगता है कि accused जो है वो गिल्टी नहीं है इस केस में, और दूसरा accused को अगर बेल दे दी जाएगी तो वो वहाँ पे आगे कोई दूसरा ऑफेंस यहाँ पे कमिट नहीं करेगा। लेकिन ये दोनों कंडीशन मीट नहीं हो रही थी, लेकिन फिर भी यहाँ पर कोर्ट ने उस accused को इस केस में बेल दी, क्योंकि कोर्ट का कहना है कि बहुत लंबे टाइम तक अगर ट्रायल में डिले हो रहा है, ठीक है, और accused जो है वो क्या है, पुलिस कस्टडी में है, तो यहाँ पर उसका जो राइट है लिबर्टी का अंडर आर्टिकल 21 वो यहाँ पे वायलेट होता है और इसलिए उसको यहाँ पर बेल देनी होगी, इवन कि वो जो दो कंडीशन है सेक्शन 37 में एनडीपीएस एक्ट के वो फुलफिल नहीं हो रही है। तो, तो बेसिकली यहाँ पर accused को Supreme Court ने बेल दे दी। नेक्स्ट केस है Madhusudan versus state of Madhya Pradesh का। बेसिकली इस केस की हम बात करें तो यहाँ पे केस में जो चार्ज होते हैं उसको यहाँ पे चेंज किया गया था। पहले जो चार्ज लगा गया था accused के ऊपर वो था सेक्शन 302 रीड विद सेक्शन 149, वही एक अनलॉफुल असेंबली प्लस मर्डर का। लेकिन बाद में इसको चेंज करके मर्डर के साथ जो है आपका सेक्शन 34 लग गया, कॉमन इंटेंशन वाला। तो कॉमन ऑब्जेक्ट से कॉमन इंटेंशन पे यहाँ पे केस जो है ट्रांसफ़र हुआ और इसका जो चार्ज में जब ये चीज़ चेंज हुई तो यहाँ पर accused को इसकी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई, पहली बात। दूसरा, ये चीज़ आपके जजमेंट में भी यहाँ पर कोर्ट ने यहाँ पे इसको मेंशन नहीं किया। तो Supreme Court ने फिर इस केस में क्या कहा, इसको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Supreme Court ने कहा कि जब आप चार्ज को अल्टर करते हैं तो सामने वाली पार्टी को पहली बात तो आप एक अपॉर्चुनिटी दें कि जितने भी विटनेस आए हैं उन सबको दोबारा से वो बुला सकता है, उनको री एग्जामिन कर सकता है, उनको रिकॉल कर सकता है, ठीक है। और उसके बाद साथ ही साथ आप जो है यहाँ पर एक रीज़न देंगे, ठीक है, कि चार्ज आपने क्यों अल्टर किया है और उसको रिकॉर्ड करेंगे जजमेंट में। तो ये चीज़ यहाँ पर बेसिकली इस केस में नहीं हुई और इसी वजह से कोर्ट ने यहाँ पर accused को एक्विट कर दिया इस केस में। नेक्स्ट एक special leave to appeal file हुई थी। बेसिकली इस केस में फैक्ट कुछ इस तरीके से कि, कि इस केस में नाम नहीं बताया जा सकता। तो यहाँ पर बेसिकली एक वाइफ है, उन्होंने अपने हस्बैंड के ऊपर ही एक एलिगेशन लगाया कि उन्होंने उसकी नौ साल की जो बेटी है उसके साथ रेप किया है। अब ये जब मामला कोर्ट में गया तो कोर्ट ने उस पर्सन को बेल तो दे दी, बट यहाँ पे कंडीशन लगाई कि वो जो है वो सारे इन्वेस्टिगेशन में कोऑपरेट करेंगे। अब जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर था उसने यहाँ पे उनको medical examination के लिए बुलाया, लेकिन उन्होंने medical examination रिफ्यूज़ कर दिया और वो हाई कोर्ट चले गए। कर्नाटका हाई कोर्ट ने उस पुलिस के जो medical examination की नोटिस थी उसके ऊपर यहाँ पर स्टे लगा दिया। स्टे को चैलेंज किया गया Supreme Court में और Supreme Court में कहा गया कि ये जो स्टे है बेसिकली ये एक तरह से पूरी तरीके से जो cooperation हो रहा है इन्वेस्टिगेशन में उसको यहाँ पे ख़राब कर सकता है। तो Supreme Court ने भी इस बात को माना और Supreme Court ने यहाँ पे कहा कि अगर जो accused पर्सन है रिफ्यूज़ कर सक करता है to inducted non cooperation with the investigation, तो उस केस में उसके जो bail है उसको भी यहाँ पे रिजेक्ट किया जा सकता है, पहली बात तो। और यहाँ पे Supreme Court ने उसको डायरेक्शन दिया accused पर्सन को कि आप जो है कंप्लाई करें जो पुलिस की नोटिस दी गई है medical examination की, और आप medical examination कराएं। उनको एक डेट दी गई जुलाई की, और उस जुलाई के उस डेट में उनको कहा गया कि आप अपना medical examination करवाएं, अदरवाइज़ उनके bail को फिर यहाँ पे कैंसिल किया जा सकता है। नेक्स्ट बात करें तो एक अमेरिकन केस है, अमेरिकन सिटीज़न का बेसिकली केस है, David versus Union of India का। बेसिकली इस केस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे एक यूएस सिटीज़न है जो कि तिरुवनंतपुरम में रह रहा है और इसको दिसंबर 2023 में वीज़ा मिला था और दिसंबर 2024 में इसका वीज़ा एक्सपायर बेसिकली हो रहा है। ये एक पिटीशन लेके Supreme Court में गए और उन्होंने कहा कि हमको एजाइलम चाहिए। एजाइलम क्यों चाहिए? क्योंकि इनको थ्रेट है कि इनकी कंट्री इनको प्रोसिक्यूट कर देगी क्योंकि ये हिंदू फेथ को फॉलो करते हैं। अब ये जब बात Supreme Court में गई तो Supreme Court ने इनसे पूछा भी कि भाई क्यों आपको ऐसा लगता है कि प्रोसिक्यूट किया जाएगा, तो बहुत सारी वहाँ पे चर्चाएं हुई Supreme Court के पास, लेकिन यहाँ पे ये चीज़ नहीं मानी गई कि उनको वहाँ पर प्रोसिक्यूट किया जाएगा, क्योंकि Supreme Court का मानना था कि वहाँ पर बहुत ज़्यादा ही अच्छा लॉ है इंडिया के मुताबिक में, तो यहाँ पर ऐसा कोई रीज़न नहीं मिल रहा है कि उस पर्सन को जो यूएस सिटीज़न है उसको उसकी कंट्री में प्रोसिक्यूट किया जाएगा और उसकी वजह से उसको असाइलम दिया जाए। ऊपर से उन्होंने मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर में भी अपना पिटीशन लगा रखा है। दूसरी बात कि उनका वीज़ा अभी एक्सपायर नहीं हो रहा है, अभी दिसंबर में बहुत टाइम है, तो बहुत सारी चीज़ों को यहाँ पे देखते हुए Supreme Court की जो वेकेशन बेंच थी उन्होंने उनकी पिटीशन को डिसमिस कर दिया और उन्होंने कहा कि यूएस गवर्नमेंट की और जो यूएस कोर्ट है वो आपकी जो सेफ्टी है उसकी टेक केयर करेंगे, ना कि इंडियन गवर्नमेंट। वहाँ का जो लॉ है वो आपकी जो हेल्प करेगा और इसलिए जो है हम आपको पिटीशन को डिसमिस करें, हम आपको यहाँ पे असाइलम नहीं दे सकते। सो स्टूडेंट्स, ये थी आज की हमारी Video. I hope ये Video में सारी इंपॉर्टेंट Legal Updates आपको क्लियर हो गई होगी। ऐसी इंपॉर्टेंट अपडेट Video पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, Video को लाइक करें एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाले Video की सारी नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। मिलते हैं नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.